में ट्रेड कर रहे होंगे। और आज हम Gold की फोरकास्ट करेंगे। फोरकास्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं फंडेड अकाउंट पासिंग सर्विस दे रहा हूँ, ठीक हो गया। तो जो भाई फंडेड अकाउंट पास कराना चाह कराना चाहते हैं वो मुझसे राब्ता करें। कौन कौन से अकाउंट में पास करता हूँ? T F T M T five eight cap server, ये इकतीस जनवरी तक मैं पास कर रहा हूँ। इसके बाद मैं पासिंग छोड़ दूंगा टी एफ टी को, ठीक हो गया। उसके बाद जो एच एफ टी फर्म है जिनमें नोवा आ जाता है, फास्ट Forex फंड आ जाता है, फास्ट Forex फंड के ऊपर पचास परसेंट डिस्काउंट चल रही है ऑफर। इसके बाद कॉन्टैक्ट फंडेड है, इन्फिनिटी Forex फंड है और नेक्स्ट स्टेप फंडेड हो गया। काफ़ी जो एच एफ टी अलाउ करती हैं वो मैं पासिंग सर्विस देता हूँ, ठीक हो गया। और वो पासिंग सर्विस हासिल करने के लिए आप मेरे दिए गए नंबर पे राब्ता कर सकते हो, ये नंबर दिया हुआ है और ये तमाम लिंक्स है, आप देख लें। फेसबुक पे जाएंगे आप WUM Forex लिखिएगा, ये मेरा फेसबुक पेज और व्हाट्सएप ग्रुप आ जाएगा, ठीक हो गया। इंस्टाग्राम पे भी आप ये यूज़र नेम लिखेंगे, आपको इंस्टाग्राम पे मेरा हैंडल नज़र आ जाएगा, पेज आ जाएगा। उसके बाद टेलीग्राम पे आप H F T passing service लिखेंगे, ये दरमियान में डैश देने हैं, H F T dash account dash passing dash service, इस तरह से लिखेंगे, सर्च करेंगे तो टेलीग्राम पे मेरा ग्रुप आ जाएगा, ठीक हो गया। जहाँ मैं जो भी अकाउंट पास करता हूँ इस ग्रुप में शेयर कर देता हूँ। पाँच सौ से ज़्यादा मैंने अकाउंट पास किए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट है। तो इसलिए हैप्पी क्लाइंट कितने हैं? पाँच सौ हैं, एक क्लाइंट भी कम नहीं है जो कि हाँ, मायूस हो मेरी सर्विस से। मनी बैक गारंटी देता हूँ, ठीक है, गारंटी दूंगा, फेल हो गया तो आपको अकाउंट वापस न्यू लेके दूंगा और पास भी कर दूंगा फ्री, ठीक हो गया। और अब चलते हैं हम Gold की तरफ, देखते हैं Gold ने क्या किया हुआ है। हाँ, ये आप चेक कर सकते हो, मैंने कुछ ऑलरेडी बनाया हुआ चार्ट, मैंने कहा ये टाइम लग जाएगा फिर बनाने में। सबसे पहले तो मैं आपको एक और चार्ट ओपन करके देता हूँ Gold का, ठीक हो गया। और उसमें मैं आपको बताता हूँ Gold की डेली फोरकास्ट। सबसे पहले हमने डेली टाइम फ्रेम ओपन करना है। डेली टाइम फ्रेम ओपन करने के बाद मैं आपको बताऊं कि सिर्फ एक मिनट में ये वॉल्यूम वाला इंडिकेटर रिमूव कर लूँ। जी आप देखें ये जो कैंडल है डेली वाली, अब ये नीचे गिरी है। ये मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में सिग्नल दिया था, थर्टी फाइव से मैंने सेल कराया था और ये ट्वेंटी टू तक आया था, यानी कि तकरीबन एक सौ तीस पिप मार्केट मूव कर चुकी है। मेरा दस पिप का कल एस एल हिट हुआ, उसके बाद एक सौ तीस पिप प्रॉफिट मिला हमें इस कैंडल से। वो किस तरह से मैं आपको बताऊं, किस बेस पे मैंने एंट्री दी थी। हाँ, जो हमारे एस एम सी वाले भाई हैं, ये डेली का एफ वी जी पॉइंट है, ठीक हो गया। ये डेली का एफ वी जी पॉइंट है और दो हज़ार अठतीस से उनतालीस से मार्केट गिरी और नीचे बाईस तक आई थी, ठीक हो गया। एफ वी जी पॉइंट अभी भी मार्केट जो है वो एफ वी जी पे ही ठहरी है। और मैं आपको बताऊं एफ वी जी से ये कंप्लीट रिजेक्शन है। नेक्स्ट कैंडल ने अगर ऊपर वाली विक से प्रीवियस कैंडल जो कि बंद हो चुकी है उसकी विक से आ, विक को ब्रेक ना कर सकी और नीचे आ गई तो समझ जाएं फिर मार्केट डाउन जाएगी। ये रिजेक्शन कैंडल कहलाएगी कि ये एफवीजी से रिजेक्ट हुई है, तो फिर मार्केट डाउन चली जाएगी। ठीक हो गया, डाउन जाना तो बहुत है, तो आप 2080 का टारगेट रख लीजिएगा, लॉन्ग टर्म फिर डाउन गिरेगा। ऐसे नहीं है कि 2080 कहता हूँ, सॉरी 1980। छोटे टाइम फ्रेम में जाएंगे, 1980 से पहले भी काफ़ी टारगेट आते हैं, वो हम देखते हैं क्या बनते हैं। पहले आपको ये चीज़ समझा दूँ, प्राइस एक्शन के मुताबिक भी हम एनालिसिस करेंगे और एसएमसी के मुताबिक भी। ठीक हो गया। और ये एफवीजी था जिसकी वजह से मैंने एक एंट्री दी थी। इसके बाद अगर आपको और चीज़ दिखाऊं तो ये हमारे पास एक सपोर्ट थी। ठीक हो गया, हमारे प्राइस एक्शन वाले भाई। अब देखें अभी मार्केट उस एरिया पे अगर ये सपोर्ट ब्रेक करती है 2008 से फिर मार्केट नीचे गिर जाएगी। वैसे तो ये छोटे टाइम फ्रेम में देखेंगे एंट्री, अभी फ़िलहाल मैं इसको रिमूव करता हूँ, अभी इसे सपोर्ट काउंट नहीं करते हम। ट्रेंड लाइन देखते हैं, जो हमारे प्राइस एक्शन वाले भाई हैं वो इस तरह से, मैं भी प्राइस एक्शन वाला ही हूँ लेकिन मैं दोनों तरीक़ों को देखता हूँ, मेथड को देखता हूँ, प्राइस एक्शन को भी एसएमसी को भी, कि जिस जिस मेथड से बेस्ट एंट्री मिलती है मैं ले लेता हूँ। ठीक हो गया, फुल कॉन्फिडेंस होता है क्योंकि मुझे दोनों मेथड पे परफेक्शन हासिल है। टाइम लगा है सीखने में, तो आप भी सीख सकते हो, पेड मेंटोरशिप भी देता हूँ, वो खैर बात की बात है। आप देखें ये ऊपर एफवीजी है, ये ट्रेंड लाइन है, अब एसएमसी और प्राइस एक्शन इकट्ठे मिल गए। ठीक हो गया। आप देखें अगर एफवीजी से रिजेक्ट हो गया और ट्रेंड लाइन से बाहर कैंडल आ गई 2024 से, तो समझ जाए मार्केट फिर डाउन है। ठीक हो गया, ये डेली के टाइम फ्रेम के मुताबिक मैंने बताया। और अब हम इसे शिफ्ट करते हैं एच फोर की तरफ। ये सपोर्ट, ये अपना सपोर्ट ट्रेंड लाइन है। ठीक हो गया, ये जो मैंने ये एरिया दिया है और ये ब्रेक हुई है, मार्केट वापस ऊपर गई है। पीछे देखें जो लास्ट लो था ये भी ब्रेक हुआ ठहरा है। ठीक हो गया, ब्रेकआउट हुआ है, ऊपर रीटेस्ट करने गया था एरिया को। अब रीटेस्ट ज़ाहिर है बाज़ औक़ात इसी लाइन को टेस्ट करने जाता है, बाज़ औक़ात ऊपर सप्लाई वाले एरिया से रीटेस्ट करने जाता है। ठीक हो गया, जो कि हमारा डेली का एफवीजी पॉइंट है। और अब ये मार्केट अगर इसी जगह नीचे आती है, फिर इसी ट्रेंड लाइन को जो कि 2028 से 31 का एरिया रीटेस्ट करेगी तो फिर नीचे गिरेगी। ठीक हो गया, तो ये थी हमारे पास सिंपल सी फोरकास्ट। ठीक हो गया, अगर बाय देखें तो ये फिर एफवीजी ब्रेक होने दें। फर्स्ट टाइम मैं डबल बता रहा हूँ, वरना मैं सिंगल ट्रेड देता हूँ, क्योंकि ये एफवीजी है, अभी ये यहाँ पे ठहरा है इसी ट्रेंड लाइन सपोर्ट के ऊपर। ठीक है, अगर ये एफवीजी ब्रेक होता है तो एसएमसी वाले भाई, यहाँ पे मैं आईसीटी वालों को बताऊंगा कि एफवीजी अगर ब्रेक होता है तो ये इन्वर्जन का काम करेगा। इन्वर्जन मीन कि आप कहते हो कि एफवीजी ये फेल हो गया है, अब वेट करते हो नेक्स्ट एंट्री का, भाई एफवीजी फेल हो गया है तो इसी एफवीजी पे रिटेस्ट देखो, ये इन्वर्जन का काम करेगा, फिर मार्केट ऊपर चली जाएगी। ठीक हो गया, इस तरह से सीन होता है। एफवीजी का लास्ट पॉइंट 2046 का है, आप सैंतालीस काउंट कर लें, 2047 काउंट कर लें। ठीक हो गया। एफवीजी का स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो है 2032, ये 2032 ब्रेक होगा तो नीचे सेल, 2047 ब्रेक हुआ तो ये एफवीजी इन्वर्जन में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर मार्केट ऊपर निकल जाएगी। और ऊपर लास्ट जो पॉइंट है वो 2088 का है, 2088 मार्केट फिर उसको टच कर सकती है। अदरवाइज ये ट्रेंड लाइन प्राइस एक्शन तो यही बता रही है कि मार्केट सेल गिरेगी। और अब मैं चलता हूँ एम थर्टी टाइम फ्रेम में। एम थर्टी टाइम फ्रेम में मैं आपको एस एम सी वाला चार्ट ओपन करके दिखाऊंगा जो कि मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, यह चेक कर सकते हो। इसमें ये हमारे पास हाई टाइम फ्रेम का हाई है, हायर टाइम फ्रेम का, ठीक हो गया ये पॉइंट। उसके बाद मैं आपको बताऊं, यहाँ पे हमारे पास स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ था। स्ट्रक्चर शिफ्ट होने के बाद ये जो है, ये आप चेक कर सकते हो, ये डेली एफवीजी लिखा हुआ है। ये डेली एफवीजी कौन सा है जो कि मैंने अभी आपको डेली वाला एफवीजी बना के दिखाया है, तो एम थर्टी में ये वही है डेली एफवीजी, ठीक हो गया। उसके बाद ये हमारे पास यहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक है और ऑर्डर ब्लॉक से मैंने यहाँ पे एंट्री दिया है जो कि 2045 से है। सेल की एंट्री 2045 और स्टॉप लॉस 2049, जो टीपी होगा वो 2000 तकरीबन 11 का टीपी है, 2011 या 2010 का। मेरे ख्याल में ब्राउज़र का मसला है शायद। और ये चैनल है WUM Forex Academy, बार बार कह रहा हूँ आपने ये WUM Forex सर्च करना है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। आपकी तरफ से सपोर्ट मिलेगा तो मैं अच्छी अच्छी सर्विस लेके आऊँगा। मेरी कोशिश है कि मैं लाइव ट्रेडिंग भी लेके आऊँ आपके लिए। ये देखें अभी लाइव ट्रेड लेके आया था, सेशन वन मैंने किया, बत्तीस मिनट बैठा रहा, लेकिन खैर कोई ख़ास रेस्पॉन्स नहीं था तो इसलिए क्विट कर दी मैंने जल्दी, बत्तीस मिनट उससे मैंने आगे मैं की नहीं लाइव स्ट्रीमिंग, वरना मैं लाइव स्ट्रीमिंग करता हूँ तो माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो अभी ब्राउज़र जो है वो मेरे ख्याल में क्रैश हो गया है, इसको क्लोज़ करना पड़ेगा ब्राउज़र को। तो जो हमारे पास फोरकास्ट थी मैंने आपको बता दी है। कोशिश करता हूँ दोबारा ओपन करने की ट्रेडिंग व्यू, उसमें एम थर्टी टाइम फ्रेम और एस एम सी वाला आपको बताता हूँ कि एस एम सी वाला चार्ट किस तरह से मैंने प्रिपेयर किया। मे बी मैं गलत हो जाऊं, ये फोरकास्ट है, तज्जिया है, गलत भी हो सकता है, तो मेरे इस तज्जिए के साथ आपने अपना तज्जिया लाजमी शामिल करना है, मिलाना है, फिर जाके कोई ट्रेड लेनी है। हंड्रेड परसेंट इस तज्जिए को एक्यूरेट नहीं समझना है आपने।
तो मैंने यहाँ से सेलिंग कराई थी जो कि 2035 का एरिया था, मार्केट नीचे गिरी, आप चेक कर सकते हो 2023 तक आई थी, बहुत अच्छी मूव थी 130 पिप की, जो कि मेरे ग्रुप्स वालों ने एंजॉय की। और ये बी एस एल किसे कहते हैं कि मार्केट ऊपर स्टॉप हंट करने जाती है, ठीक हो गया, पेंडिंग ऑर्डर होते हैं जो कि हमारे सेलिंग के पे पड़े होते हैं, मार्केट ऊपर चल जाती है सेल के पेंडिंग ऑर्डर के एस एल हिट करके फिर मार्केट नीचे आ जाती है। तो हमारे पास ये ऑर्डर ब्लॉक है यहाँ पे जो कि 2044 पे है। मेरी एंट्री पेंडिंग ऑर्डर एक है मेरा 2045 पे सेल का, एस एल मेरा है दो हज़ार उनचास और टी पी मेरा है 2008 का। ये ओ टी ई है। ओ टी ई होता है कि भाई अगर यहाँ से एंट्री मिस होगी तो आप यहाँ से 10 पिप का एस एल लेके एंट्री ले सकते हो, यानी कि दो हज़ार उनचास से एंट्री लेंगे 2050 आपका स्टॉप लॉस होगा। ओ टी के ऊपर आपने हमेशा 10 पिप का स्टॉप लॉस रखना होता है। ये हायर टाइम फ्रेम है, मैंने आपको बताया कि, और ये हमारे पास क्या है कि पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट का एरिया है जो कि स्टार्ट होता है दो हज़ार तिरपन से लेके दो हज़ार बासठ का। दो एंट्रियाँ मैंने बताई हैं, एक दो हज़ार उनचास पे अपना 2045 पे, जो दूसरी एंट्री अगर 2045 वाली एस एल हिट होती है तो दूसरी 2061 पे है। ये एम एच वन का टाइम फ्रेम ओपन है। अगर मैं इसी चीज़ को एम थर्टी में ओपन करके दिखाऊं तो ये आपके सामने है। ये हमारे पास लो ठहरा है, हायर टाइम फ्रेम का लो, ये हाई, और ये उसी के अंदर सारा सेटअप मैंने बनाया है एज अ स्काल्पिंग के लिए। चालीस पचास पिप का स्टॉप लॉस है, आप टीपी देख सकते हो वन रेशो थ्री का ये टीपी है तकरीबन, थ्री नहीं बल्कि इतना सा स्टॉप लॉस है और इतना टीपी है। देख लो वन रेशो कितना बनता है, आप खुद देखो वन रेशो सेवन का, वन रेशो नाइन का ये टीपी है, ठीक हो गया। बाकी आपके मुताबिक गोल्ड क्या करेगा आपने मुझे लाजमी बताना है। छोटे टाइम फ्रेम में देखें, ये अभी मैंने इसलिए बताया कि मार्केट यहाँ से अप जाएगी, मार्केट ने ये एक अच्छी सी ये मूव दिया है, नीचे इम्बैलेंस था और मार्केट उस इम्बैलेंस को फिल करने के लिए ये मिटिगेशन प्रोसेस में है और मिटिगेट करके हो सकता है इसी एंट्री पॉइंट पे मार्केट नीचे गिरा है। ये एस एल हिट होता है तकरीबन पैंतालीस चालीस पिप का स्टॉप लॉस है, तो फिर नेक्स्ट एंट्री डायरेक्ट आपने दो हज़ार इकसठ से लेनी है, पहले नहीं लेनी, ठीक हो गया। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दें। अगर अकाउंट परचेज़ करना है आपने फंडेड अकाउंट टी एफ टी के फिक्स फ़ी के, तो आपने मुझसे रब्ता करना है। पंद्रह परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, फोर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट चल रहा है फिक्स फ़ी के पंद्रह हज़ार वाले अकाउंट के ऊपर, ठीक हो गया। पंद्रह परसेंट डिस्काउंट चल रहा है फिक्स फ़ी का पचास हज़ार और पच्चीस हज़ार वाले अकाउंट के ऊपर। टी एफ टी का पंद्रह परसेंट डिस्काउंट चल रहा है हर अकाउंट के ऊपर और एक सौ पच्चीस परसेंट टी एफ टी आपको रिफंड करेगा। ये तमाम डिटेल क्या है फंडेड अकाउंट की मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपने ब्रोकर में काम करना है तो ब्रोकर आप चूज़ करें, पहले एक्सट्रीम Forex, उसके बाद दूसरा exness, ये दो ब्रोकर हैं। अगर रेफरल लिंक चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा, मुझसे कांटेक्ट करें, मेरे कांटेक्ट में आए, इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी कि मिल के ट्रेड करें, कि मिल के हम प्रॉफिट में आएंगे। बाकी इसको आपने तजज़िया समझना है, ये जो मेरे मुताबिक गोल्ड दिखा रहा है तो मैंने आपको सिर्फ वही शो कराया, ठीक हो गया। और साथ साथ ये लर्निंग भी कराई आपको कि ये क्या होता है वो क्या होता है। कोशिश मेरी यही होती है कि चीज़ें आपको समझाऊं कि ये इस तरह से होती हैं, तजज़िया खुद ब खुद उसी सीखने के दौरान हो जाता है, ठीक हो गया। बाकी इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी और जितना हो सके सपोर्ट करें।